प्रणाम, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने channel Bong Kaling food tales में आप सबका स्वागत करती हूँ। जैसा मैंने कहा था कि मैं हर रोज़ एक एक डिश लेके आऊँगी, एक उड़िया होगा, एक बंगाली होगा। तो लास्ट एपिसोड में हमने एक, एक उड़िया ब्रेकफास्ट बनाया था और आज हम एक बंगाली ब्रेकफास्ट बनाएँगे और वो है मटर पूरी तुरई की सब्ज़ी। आपने अक्सर बंगाल में जब खाया होगा ये सारी चीज़ें, बहुत सारे लोग बंगाल जाते हैं तो एक एक बहुत फेमस ब्रेकफास्ट है ये बंगाल का। लेकिन इसके साथ जो खाया जाता है वो आलू की सब्ज़ी होती है, आलू दम। लेकिन मैं थोड़ा उसमें डिफरेंट लाने के लिए मैं तुरई को चुना है क्योंकि तुरई बहुत फेमस है बंगाल में। झींगा आलू पोस्तो एक रेसिपी है, आपको तो बहुत पता होगा जो बंगाल जाते हैं अक्सर। तो आज मैं वही डिश लेके आई हूँ, लेकिन थोड़ा उसको मतलब अलग करने की कोशिश की है। तो क्या अलग करने की कोशिश की है तो चलिए देखते हैं। मटर की पूरी बनाने के लिए मटर को बंगाल में बोलते हैं कढ़ाई शुंठी और ये है कढ़ाई शुंठी की लूची। तो इसमें हमें क्या चाहिए, ये है मटर, ये फ्रोज़न मटर है, इसको मैंने उबाल लिया है और उसको पीस लिया है। अगर आप उबालना नहीं चाहते तो ये आपकी मर्ज़ी, बिना उबाल के भी आपको ऐसे पीस के आप कर सकते हैं। और ये है मैदा, इसमें मैंने थोड़ा सा नमक और तेल डाल दिया है। और ये हो गया पूरी का सामान। और जो तुरई की सब्ज़ी है इसके लिए मैंने लिया है ये तुरई, मैंने उसको धो के साफ करके काट लिया है। और ये है टमाटर, ये दो बड़े टमाटर हैं, ये एक बड़ा सा प्याज है और ये है काला जीरा जिसको कलौंजी बोलते हैं, और ये है जीरा, ये है धनिया पाउडर, ये है हल्दी पाउडर और ये है लाल मिर्च पाउडर। और ये मैंने आलू को पहले से ही थोड़ा फ्राई करके रख दिया है। आ, ये नहीं जाता तुरई की सब्ज़ी में ऐसे फ्राई करके, लेकिन मैंने थोड़ा अलग करने के लिए उसको फ्राई करके रखा है। और ये है भाजा मसाला, ये भाजा मसाला क्या है मैं आगे जाके आपको बताऊंगी। और जो मेन चीज़ इसमें है ये है ये पोस्तो, ये पोस्तो है। इसमें मैंने एक, एक इंच का अदरक और चार कलियां लहसुन और एक हरी मिर्च, इसको मिला के मैंने उसको पेस्ट बनाया है। ये इसमें जाएगा और ये इसका मेन मसाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए मैंने ये दो पैन एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे। एक पे हम स्टफिंग की तैयारी करेंगे और दूसरे में तुरई की जो सब्जी है उसकी तैयारी करेंगे। तो मैंने इसमें जो स्टफिंग बनाने के लिए है उसमें मैंने दो चम्मच तेल दे दिया है और उसमें मैं थोड़ा सा कलौंजी डाल दूंगी जो काला जीरा है, और उसके बाद उसमें थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट।
ये आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए, आप कितना मसाला खाना पसंद करते हैं उसी हिसाब से डालिए। हम ज़्यादा नहीं खाते मसाले, इसलिए मैंने थोड़ा सा डाला है और ये आपके ऊपर है कि आप कितना डालना चाहते हैं। अभी इसको हो जाने दीजिए, थोड़ा दो मिनट भुन जाने दीजिए। हम अभी तुरई की सब्ज़ी की तैयारी करते हैं। और इसके लिए मैंने इसमें तीन बड़े चम्मच तेल लिए हैं। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप कितना खाते हैं उसी हिसाब से आप डाल सकते हैं। और हमारे यहाँ तो हम काला जीरा ही इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा, लेकिन अगर आपको काला जीरा पसंद नहीं है तो आप ये सादा प्लेन जीरा जो है उसको दे सकते हैं, लेकिन मैं दोनों दे रही हूँ। मैंने इसमें पहले थोड़ा काला जीरा डाला और इसके बाद थोड़ा जो रेगुलर जीरा होता है उसको मैंने थोड़ा डाला। ओके। और जब ये थोड़ा भुन जाए, अच्छे से थोड़ा भुन जाए तो आप इसमें ये प्याज डाल दीजिएगा। ओके। ये प्याज और ये दो हरी मिर्च मैंने काट के रखे थे उसको डाल दीजिएगा। बंगाल में हम बहुत ज़्यादा हरी मिर्च खाते हैं और उड़ीसा में भी खाते हैं। उड़ीसा, बंगाल और बिहार ये सब जगह पे हरी मिर्च बहुत खाते हैं। आ, ये थोड़ा कहना शायद गलत होगा क्योंकि हरी मिर्च का इस्तेमाल पूरे इंडिया में होता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा खाते हैं। अब मैं क्या करूँगी, अब ये जो मैंने पेस्ट रखा था कढ़ाई शुंठी जो मटर का पेस्ट था, इसको मैं अब यहाँ पर डाल देती हूँ। ओके, यस, इसको मैं अब यहाँ पर डाल देती हूँ। इसको अच्छे से भून लेंगे। ये अच्छी तरीके से भुनना चाहिए, वरना मटर की जो एक मतलब कच्ची कच्ची खुशबू होती है लोगों को अच्छी नहीं लगती। तो ये थोड़ा अच्छे से भुनना चाहिए और मैं इसको भुनने के लिए रख देती हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा नमक डाल देती हूँ, थोड़ा सा नमक, क्योंकि मैंने उबालते वक्त नमक नहीं डाला था इसलिए थोड़ा नमक डाल देती हूँ इसमें। और ये जो है, ये जो है भाजा मसाला, इसको मैं डालूँगी इसमें और मैं बाद में बताऊँगी ये मैंने किस चीज़ से बनाया है। तो ये थोड़ा एक चम्मच करके उसमें डाल दीजिए।
ये जो भाजा मसाला है, जितने भी स्टफिंग बनती है बंगाली क्यूजीन में, जो स्टफिंग वाली डिशेस होती है, स्नैक्स हो या ब्रेकफास्ट हो, जो भी हो, ये उसमें जाता ही जाता है। लोग अलग-अलग तरीके से बनाते हैं और जो भी चीज़ डालते हैं अपनी मर्ज़ी से डालते हैं, जो उनको पसंद है उसी हिसाब से डालते हैं, लेकिन ये बनता आ, सारी चीज़ों में ये डलता है और ये बहुत फ्लेवरफुल होता है। और जब आप उसको बनाएंगे, खाएंगे, जो बंगाल के जो भाजा मसाला है वो वही सिमिलर मसाला है जो दिल्ली की जो स्ट्रीट फूड्स होती हैं जो उसमें डलती हैं। खैर उसमें तो बहुत ज़्यादा चीज़ें डलती हैं, लेकिन हमारे यहाँ भाजा मसाला में वो नहीं डलता। उड़ीसा में जो भाजा मसाला है उसमें तो बहुत कम चीज़ें जाती हैं, लेकिन बंगाल का जो भाजा मसाला है वो उसमें तीन चार पाँच चीज़ें डाल के वो भाजा मसाला बनाती हैं। तो ये अब इकट्ठा होने लगा है। अब थोड़ा सा और पक जाए, थोड़ा सा और पानी सूख जाए तो हम इसको निकाल लेंगे। अब ये जो हमारी प्याज है वो थोड़ा बहुत पकना शुरू हो गया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, ये जो मैंने पोस्तों का आ, मसाला रखा था उसको हम इसमें डाल देंगे। जो ट्रेडिशनली पोस्तो और झींगे की सब्जी, मतलब तुरई की सब्जी होती है, उसमें पोस्तो लास्ट में दिया जाता है और उसमें इतना मसाला नहीं जाता जितना मैं डाल रही हूँ आज, आ, क्योंकि मुझे ये बनाना है लुची के साथ में, जो मटर की लुची होती है, कढ़ाई शुंठी पूरी लुची जो भी आप बोल सकते हैं, तो उसके साथ बनाना है। थोड़ा मैंने अलग करने की कोशिश की है, तो इसके लिए मैंने इसको पहले डाल दिया है। ओके, अब इसको हम अच्छी तरीके से भूनेंगे। बंगाल में सबसे ज़्यादा पोस्तो खाया जाता है, क्योंकि अगर हफ्ते में सात दिन है, पाँच दिन तो कम से कम पोस्तो से बनी हुई चीज़ें बनेंगी, चाहे वो वड़ा हो या फिर सब्ज़ी हो, जो भी हो, पोस्तो से बनी हुई चीज़ें तो बनेंगी ही बनेंगी। अब ये थोड़ा पक जाए, थोड़ा सा पक जाए, अब हम इसमें डालेंगे ये टमाटर। और हम अभी क्या करेंगे, इस टमाटर को डाल के इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अच्छी तरीके से मिलाने के बाद अब ये भी थोड़ा हमारा हो गया है। अच्छी तरीके से मिलाने के बाद अब हम इसमें क्या डालेंगे, थोड़ा स्वाद अनुसार नमक, ये इसको तो कोई मतलब भाग नहीं होता, मात्रा नहीं होती, वो तो स्वाद के अनुसार डालता है। और ये है धनिया पाउडर, इसको भी आप जो भी मसाले आप यूज़ करें अपने हिसाब से डालें, कितना आप खाते हैं। मैं जितना दिखाती हूँ वो हमारे घर में खाते हैं, आप जितना खाना पसंद करते हैं आप उतना डालिए। ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा हरी मिर्च डालिए, कम तीखा खाते हैं तो कम हरी मिर्च डालिए। और ये है लाल मिर्च, बस ये हो गया। अब हम इसको ढक देंगे, थोड़ा टमाटर को नरम होने के लिए हम इसको ढक देंगे। और ये बहुत टेस्टी होता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, हमारे घर में बहुत खाते हैं इसको। और नॉर्मल जो तुरई की सब्ज़ी होती है, अरे तुरई कौन खाता है, लेकिन बंगाल में और उड़ीसा में ये बहुत खाया जाता है। गर्मियों में और मानसून में ये मिलता है। जो सीजनल होता है वो तो गर्मी और मानसून में मिलता है। अब हम उसको ढक देते हैं, अब उसको पकने दीजिए। अब हम देख लेते हैं ये पका है या नहीं। थोड़ा पक गया है और थोड़ा टाइम लगेगा इसको। आ, आ, एक बात याद रखिए, जब भी आप खाना बनाते हैं, खाना बनाने का जो मेन मंत्र वो होता है, जो इंडियन खाना बनाने का है, मसाला आपका अच्छी तरीके से पकना चाहिए। कम यूज़ कर रहे हैं, ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो जितना आप खाएंगे उतना ही यूज़ करेंगे, लेकिन उसको पकाइए अच्छे से। अगर आप पकाएंगे नहीं उसको अच्छे से तो उसका जो टेस्ट है वो नहीं आएगा। और कभी-कभी कच्चा खाना भी लोगों को अच्छा नहीं लगता। अगर अच्छी तरीके से आप पकाएंगे नहीं तो वो खाना भी अच्छा नहीं बनेगा। अब देखिए मैंने उसको ठंडा करने के लिए निकाल लिया है। अब इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं और मैं आटा लगा लेती हूँ। मैंने दो कप मैदा लिया है और उसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल आ, इसको मोइन करने के लिए है, और मैं आटा लगा लेती हूँ। उसके बाद हम इसकी स्टफिंग उसमें करेंगे। तो चलिए आटा गूंदते हैं। पहले आप आटा गूंधें, उससे पहले जो तेल आपने डाला हुआ होगा तो उसको अच्छी तरीके से आटे में मिला लीजिए। और हमारे घर में जब बनता है तो मेरी जो दादी या फिर नानी जो भी बनाती है तो बहुत ज़्यादा उसको मतलब दो हाथ से मल मल के उसको मोइन करती हैं ताकि वो खस्ता बने। और अगर आप कुछ स्टफिंग वाले चीज़ें बनाती हैं तो आपको वो खस्ता होना बहुत ज़रूरी है। मैंने तेल चढ़ा दिया है और तेल गरम होते होते हमारा ये हो जाएगा।
देखिए अब ये हमारा आटा लग गया है और तेल चढ़ा दिया है, और लेकिन उससे पहले हम देखते हैं हमारी सब्ज़ी की क्या हाल है, मसाले की क्या हाल है। उसके बाद हम पूरियाँ बनाएंगे। वाह, ये बहुत अच्छी तरीके से अब पक चुका है। देखिए अच्छे से, कितने अच्छे से इससे तेल निकल आया है और बहुत अच्छी तरीके से अब ये पक चुका है। और अब हम इसमें डाल देंगे ये तुरई। आज का हमारा जो ये मेन इंग्रेडिएंट्स था ये तुरई था। जो मैंने कहा था कि मैं हर रोज़ एक एक इंग्रेडिएंट्स लूँगी, जो मास्टर इंग्रेडिएंट्स होगा और उसी से हम बनाएंगे। तो आज मैंने ये तुरई लिया है और तुरई की सब्ज़ी। लूची के साथ तुरई की सब्ज़ी तो आपने कभी नहीं सुना होगा। लूची के साथ आपने आलू दम सुना होगा या फिर दही आलू सुना होगा, लेकिन तुरई की सब्ज़ी कभी नहीं सुना होगा लूची के साथ। लेकिन आप ट्राई ज़रूर करिए और फिर मुझे बताइए कि ये आपको कैसा लगा। और यकीन मानिए ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। अब मैं उसको पकने के लिए ढक देती हूँ, पकने देते हैं। ये पके, आ, हम अपनी लूची की तैयारी कर लेते हैं। अब ये जो आ, मटर की हमने जो स्टफिंग बनाई थी उसकी अब छोटे-छोटे हमको बॉल्स बनाने हैं जो हम उसके अंदर डालेंगे। आप जितनी बड़ी बनाना चाहते हैं साइज़ में लूची हो उसको, तो उसी हिसाब से आप बॉल बनाइएगा। और मैं तो यहाँ छोटे-छोटे बना, हाँ, जो लोइयाँ होंगी आटे की वो थोड़ा स्टफिंग से बड़ा होगा, ये तो सबको पता है, तो मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है उस चीज़ को। अब हम देख लेते हैं इसका हाल क्या है। दस मिनट के हो गए हैं। दस मिनट के बाद अब देखिए थोड़ा तुरई पक गया है, थोड़ा पक गया है। और अभी जब ये ट्वेंटी की थर्टी परसेंट पक जाए तो हम उसमें, हाँ, जब ये ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट पक जाए तो ये जो आलू हमने फ्राई करके रखे थे उसको हमको इसमें डाल देना है। अब ये हो गया, आलू इसमें चला गया। अब फाइनली हम उसको पकाएंगे बीस मिनट तक, क्योंकि तुरई अपना पानी छोड़ता है और उसी में से वो पकेगा, उसकी पानी में वो पकेगा। जब तक ये पक रहा है तब हम लूची बनाने की तैयारी शुरू कर देते हैं। अब चलिए ये हो गया है, मैंने इसको मिला दिया है। अब इसको हम ढक देते हैं और थोड़ा गैस को धीमा कर देते हैं।
अब देखिए मैंने ये स्टफिंग बना लिया है, स्टफिंग बना लिया है और आटा भी, आटे की लोई भी बना ली है। और अब हम उसमें स्टफिंग भरेंगे और बनाएंगे लूची। जब मैंने स्टार्ट किया था वीडियो तो मैंने आपको एक मसाला दिखाया था, वो बोला था कि वो भाजा मसाला है। वो जो भाजा मसाला है वो बंगाल के अमूमन हर स्नैक्स में जाता है, जो फ्राइड स्नैक्स होते हैं, लूची कचौरी स्टफिंग वाले होते हैं, उसमें सब जाता है। <clears throat> जैसे मैं आज बना रही हूँ मटर की पूरी, इसको बोलते हैं कढ़ाई शुंठी की पूरी, तो जैसे उसमें जाता है तो ओके ठीक है, नो प्रॉब्लम। अब हम इसको डाल देते हैं। डाल दिया मैंने उसमें। अब हम एक एक करके उसको ऐसे तल लेंगे, एक एक करके तल लेंगे और ये बन जाएगी। यस, और खाने में ये बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। आप एक बार ट्राई कीजिए, आपको बहुत अच्छी लगेगी। जब मैंने वीडियो स्टार्ट किया था तब मैंने बोला था एक भाजा मसाला के बारे में, और वो भाजा मसाला ये है जो जितनी स्नैक्स बनती हैं बंगाल में, फ्राइड चीज़ें, कचौड़ी वगैरह, कचौड़ी तो नहीं कहते उसको, जो बनते हैं स्नैक्स, उसमें वो जाता है। उसमें धनिया होता है, जीरा होता है, सौंफ होता है, सूखी लाल मिर्च होती है। लोग अपने पसंद से उसको डालते हैं, अपने पसंद के हिसाब से डालते हैं, जिसको जो पसंद है। किसी को सौंफ पसंद नहीं है, किसी को पसंद नहीं है जीरा, वो जिसको जो मसाला पसंद है वही डालते हैं। लेकिन जो गरम मसाले की चीज़ें होती हैं लाइक इलायची, दालचीनी या फिर लौंग, ये सब नहीं जाता। ये सब नहीं जाता उसमें जीरा, धनिया, सौंफ या फिर मेथी, ये चारों चीज़ें जाती हैं और हर कोई अपने पसंद के हिसाब से करता है, लेकिन हर घर में भाजा मसाला होता है और जो उड़िया भाजा मसाला होता है वो सिर्फ़ जीरा और सूखी लाल मिर्च से बनता है और वो भी बहुत ज़्यादा खाते हैं भाजा मसाला। और उड़ीसा में इसको बोलते हैं जीरा लौंका गुंडी, बंगाल में बोलते हैं भाजा मसाला और उड़ीसा में बोलते हैं जीरा लौंका गुंडी। और उनके ये स्ट्रीट फ़ूड से लेकर घर के बहुत सारे खाने में ये डलता है और उसका फ्लेवर जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। उड़िया का स्ट्रीट फ़ूड बहुत ज़्यादा चटपटा होता है, बंगाल का स्ट्रीट फ़ूड भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो उन सारे चीज़ों में भाजा मसाला जाता है। ये सिमिलर वही मसाला है जो दिल्ली के स्ट्रीट फ़ूड में जाता है, चने मटर वगैरह में जो जाते हैं वो वही मसाले हैं, लेकिन वहाँ पर बहुत ज़्यादा मसाले बनते हैं, बहुत ज़्यादा मसाले डाले जाते हैं उसमें, और यहाँ पे सिर्फ दो तीन चीज़ें ही डलती हैं। तो ये हो गया हमारा कचौरी। और मैं हर चीज़ कम बनाती हूँ क्योंकि मेरे घर में बहुत कम लोग हैं खाने के लिए, तो मैं बहुत कम चीज़ें बनाती हूँ, इसलिए मैं सिर्फ दिखाने के लिए यहाँ पे बना रही हूँ, वरना खाने के लिए तो बहुत कम लोग हैं। हम बहुत तला खाना कम खाते हैं और आजकल का जो टाइम है वहाँ पर आप जितना सादा खाना खाएंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। अब हम देखते हैं, वाह, सब्जी का हाल क्या है। ये देखिए, ये अब बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है। वाह, बहुत अच्छी तरीके से अब ये पक चुका है। इसको अब हम लास्ट में सिर्फ एक चीज़ करेंगे, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। ओके, अब ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल भी रेडी है, बिल्कुल रेडी है। अगर आप थोड़ा सा उसमें तरी चाहते हैं, मतलब थोड़ा पानी चाहते हैं, तो डेफिनेटली आप दे सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। लेकिन मैं ऐसे सूखा सूखा बना रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को सूखा खाना पसंद है। ये बनके तैयार है हमारा कढ़ाई शुंठी की लूची और झींगा आलू पोस्तो। ये नए तरीके का झींगा आलू पोस्तो है जो मैंने बनाया है। I hope आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।